Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में सबसे पहले banknifty को देखते हैं। कल आपको banknifty का expiry देखने को मिलेगा। जैसा कि आज मार्केट के मोमेंटम के अकॉर्डिंग हम लोग देखें तो प्रीवियस डे का जो भी लेवल था एग्जैक्टली मार्केट उसी लेवल को फॉलो किया है। थोड़ा बहुत मैंने लेवल को यहाँ पे नीचे मैंने एक एक्स्ट्रा लेवल को ऐड किया है, लेकिन ऑल सारे लेवल प्रीवियस डे का ही है। अब यहाँ पे सवाल आता है कि जो लेवल आप यहाँ पे देख रहे हैं, जो लेवल यहाँ पे देख रहे हैं और जो लेवल यहाँ पे देख रहे हैं, काफी डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा होगा। और गाइस ये दोनों लेवल चेंज है और ये सब सारे लेवल यहाँ पे सेम है। अब सवाल आता है कि banknifty क्या मेरे लेवल के अकॉर्डिंग काम किया है। अगर आप सिर्फ मेरे लेवल को देख के काम करते हैं, डेफिनेटली आपने बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। जैसा कि मैंने आपको स्क्रीनशॉट के थ्रू TELEGRAM में बताया था कि मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप में समथिंग यहाँ पे जब मार्केट चल ही रहा था, मुझे नहीं पता था कि मार्केट यहाँ जाएगा या यहाँ जाएगा, वो एक्सपीरियंस बताता है। अगर आप मार्केट में काफ़ी दिनों से काम कर रहे हैं तो वो आपका एक्सपीरियंस बताता है कि मार्केट कहाँ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे नौ बज के समथिंग कुछ मिनट पे, सेकेंड कैंडल नौ बज के तीस मिनट पे समथिंग मैंने यहाँ पे मार्केट को समझ गया था कि मार्केट डाउन साइड में जाने वाला है, पुट साइड में जाने वाला है। तो प्रीमियम ग्रुप में एक फिन nifty का expiry था आज, आप लोग को पता ही होगा। तो एक मैंने वहां पे पुट अपडेट किया था लगभग थर्टी टू फोर्टी के करीब, और ये वाला expiry लगभग मोर देन 200 पॉइंट का मोमेंटम वन वे दिया है, ठीक है, वन वे। और जो लोग प्रीमियम ग्रुप में होंगे उन लोग को पता होगा। प्रॉफिट अगर आपने मेरे जस्ट इस व्यू से बनाया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। अब सवाल आता है कि प्रीमियम ग्रुप में क्या पैसे दे के ज्वाइन करना होता है? गाइज नहीं, आप फ्री में जुड़ सकते हैं। इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मेरा मिल जाएगा, वहां से जाइए, अकाउंट ओपन कर लीजिए, डीमैट बना लीजिए और मुझे TELEGRAM पे कांटेक्ट कीजिए। आपको प्रीमियम ग्रुप में फ्री में ऐड किया जाएगा, जहां पे आप learning प्लस earning मेरे साथ फ्री में कर सकते हैं और live मार्केट के सारे अपडेट भी आपको मिलेंगे। तो ये मौका जाने ना दे, इस मंथ के 15 मतलब मई तक ये ऑफर अवेलेबल रहेगा आपको फ्री अकाउंट ओपन करने का और लाइफ टाइम जुड़ने का। फिर 15 तारीख के बाद आपको यही के लिए, इसी चीज के लिए पे करना पड़ेगा। अकाउंट ओपन वाला सारा सिस्टम क्लोज कर दिया जाएगा। ये लास्ट वार्निंग है, इसको आप लोग अच्छे तरीका से जानते हो, कर लेना। अब सवाल आता है कि मेरे free premium free TELEGRAM channel में जो मैं ज्वाइन किया है जितने भी लोग, वहां पर जो मैं आज बताया था, क्या बताया था, कैसे काम किया है, कितना टारगेट दिया है। तो गाइज फ्री में मैंने यहाँ पर नौ बज के तीस मिनट पे कुछ भी नहीं बताया, क्योंकि मैं रिस्क जो है ना थोड़ा भी नहीं लेना चाहता। इसीलिए फ्री ग्रुप में जो लोग हैं, मैं क्लियर वहां पे बोलता हूं कि सिर्फ दो दिन स्टे करके आप मेरे लेवल्स को सिर्फ देख लीजिए, ठीक है, दो दिन करके देख लीजिए। आपने दुनिया में हजारों जगह देखा होगा, यहाँ पे कुछ अलग ही आपको देखने को मिलेगा। फ्री में इतनी चीजें आपको कोई नहीं बताएगा, इवन पैसे लेके भी नहीं बताएगा। तो जो चीजें मैं फ्री में बताता हूं TELEGRAM में, हाँ बहुत सारे फेक चैनल है जो लिंक मैं आपको video डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, उसी लिंक से ज्वाइन करना। और आज जो मैंने आप लोग को वहां पे बताया है गाइज, एक स्ट्राइक प्राइस दिया है जब मार्केट यहाँ पे banknifty ब्रेकडाउन किया। ब्रेकडाउन के लिए मैंने क्यों वेट किया? क्योंकि मैं रिस्क लेना नहीं चाहता जब तक कि मुझे 110% कंफर्मेशन नहीं मिल जाता है। मैं आपको बताऊंगा क्या, अगर मैं वहां पे कुछ भी कहीं भी बता दिया, मान के चलो यहां पे मैंने दे दिया और कोई लॉजिक के बिना यहां पे ऊपर चला जाता तो यहां पे स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाता, तो आप मुझसे सवाल कर दे, आप कमेंट में पूछते कि ऐसा क्यों हुआ सर, यहाँ पे क्या लॉजिक था आपने दिया। लेकिन यहाँ पे अगर आप, मैं गलतियां करता, यहाँ पे ब्रेकडाउन के बाद मैंने आप लोग को बताया और यहाँ पे ऊपर जाता तो ये एक्सेप्ट होता है, क्योंकि रूल के अकॉर्डिंग अगर ब्रेकडाउन हुआ है, यहाँ पे मैंने ट्रेड इनिशिएट किया और यहाँ पे स्टॉप लॉस ले लिया तो यहाँ पे कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि रूल यहाँ पे मैंने ब्रेक नहीं किया और उसके अकॉर्डिंग मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ, तो इसको मैं स्वीकार करूंगा और लॉस को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना चाहूंगा। लेकिन अगर मैंने रूल को फॉलो ही नहीं किया, मैंने सिस्टम फॉलो ही नहीं किया और यहाँ पे मान के चलो स्टॉप लॉस हिट हो गया, तो यहाँ पे कोई लॉजिक नहीं बनता है कि आप कहीं भी रैंडम मार्केट में इंटर कर जाते हो। तो ये एक आपका सवाल बनता है। लेकिन यहाँ पे ब्रेकडाउन पे मैंने जो आप लोग को अब बताया था, आप खुद जाके देखो यहाँ पे पुट में कितना टारगेट दिया है, कभी मेरे अगेंस्ट में भी मार्केट गया है नहीं गया है। इसीलिए बोलता हूं अपने आप पे बिलीव करो, अपने लेवल पे बिलीव करो। मैं जैसे अपने लेवल पे करता हूं, मेरा लेवल ब्रेकडाउन हुआ, मैं देखने नहीं लगा कि दुनिया क्या करता है। मेरा लेवल ब्रेक होने के साथ मैं अपना देखा कि मुझे क्या करना है, तो मैंने वही चीजें किया, आपको एग्जैक्टली यहां तक का टारगेट मिला, मोर देन 200 300 पॉइंट का वहां पे टारगेट मिला है। जाके चेकआउट कर सकते हैं, live वहां पे सारे अपडेट देता हूं और आप live देख भी सकते हैं। दो दिन स्टे कीजिए, आपको पता चल जाएगा, कल ही expiry है, आपको पता चल जाएगा। अब सवाल आता है कि मार्केट जो यहाँ पे क्लोज किया है, ठीक है, इस रेंज में देखिए यहाँ पे लगभग मोर देन यहाँ पे 12 बजे के बाद अगर मैं कंसीडर करूं मार्केट को तो एक रेंज में यहाँ पे कंसोलिडेट किया है, ज्यादा बड़ा मोमेंटम नहीं है। यहां से अगर इस वन वे मोमेंटम को ओनली हटा दे, मतलब फर्स्ट हाफ अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो मार्केट अच्छा मोमेंटम किया है, लेकिन वहीं पे 12 बजे के बाद का मोमेंटम देखते हैं तो एक साइडवेज मोमेंटम है। अब साइडवेज मोमेंटम के बाद ही एक बड़ा मोमेंटम स्टार्ट होता है, मैंने कितने बार बताया है। तो इसके लिए हमको लेवल को फॉलो करना होता है। यहां पर ऊपर जो 500 है ये लेवल रेजिस्टेंस लेवल है। अब ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ऐसा नहीं कि मार्केट आएगा और ब्रेकआउट सीधा कर देगा। गाइस ये साइकोलॉजिकल लेवल भी है, तो इसको ब्रेक करने के लिए मार्केट को काफी अच्छे से यहाँ पे ब्रेकआउट करना पड़ेगा, क्लोजिंग देना पड़ेगा, तभी जाके यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम आप लोग देख सकते हैं। लेकिन अदरवाइज मार्केट का ट्रेंड अभी डाउन है, तो डाउन ट्रेंड में कभी भी मैं एक अप ट्रेंड यहाँ इतना एक ही दो दिन के बाद गिरने के बाद अप ट्रेंड यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। थोड़ा बहुत मार्केट स्टे करेगा इस तरीका से, ऐसे कर सकते हैं, यहां से कर सकता है या यहां से थोड़ा बहुत और यहां पे मोमेंटम करने के बाद, मतलब स्टे करने के बाद फिर जाके कर सकता है, डायरेक्टली नहीं कर सकता।
लेकिन अगर यहाँ पे मान के चलो एक बॉटम यहाँ पे लगा दिया, दूसरा बॉटम यहाँ पे लगा दिया, नॉर्मल ओपन होके थोड़ा देर स्टे करके ऐसे जाता है तो भी गाइज मैं यहाँ पे बोलूँगा क्वांटिटी कम ही रखो आप। टारगेट आपको ऐसे ये दोनों टारगेट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर मान के चलो कि यहाँ पे ओपन होता है और ये डबल बॉटम वाला सिनेरियो यहाँ पे फॉर्म नहीं होता है तो डायरेक्टली यहाँ पे 48,200, ये ओवरऑल देखिए आज का लो 200 नहीं है, लेकिन ये मेरा लेवल 200 है। क्यों? क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल परफेक्ट एक लेवल है, तो इसीलिए इस लेवल को मैंने यहाँ पे कंसीडर किया है, क्योंकि यहाँ का जो लो है वो ऑलमोस्ट आपको 220 10 के करीब मिल जाएगा। तो मेरे अकॉर्डिंग 200 एक मेजर सपोर्ट है, इसीलिए मार्केट अगर आता भी तो 200 को रिट्रेस करेगा, यहाँ पे रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो 200 को अगर ब्रेकडाउन कर देता है रेड कैंडल के साथ, फिर सोचो कि यहाँ पे क्लोजिंग का वेट करना पड़ेगा। क्लोज करता है डायरेक्टली यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं। पहला टारगेट यहाँ पे 48,000 रहेगा, ठीक है, और दूसरा 47,800 रहेगा। ये दोनों टारगेट नीचे के डायरेक्शन में ले सकते हैं। लेकिन इवन इतना करने के बाद भी आप मार्केट को सही से प्रेडिक्ट नहीं कर पाते हैं। बहुत लोग जैसे देखिए यहाँ पे ब्रेकडाउन किया, बहुत लोग डर के मारे यहाँ पे नहीं लिया होगा, या फिर इस ब्रेकडाउन को समझा होगा कि रिट्रेस करके ऊपर चला जाएगा, मतलब fear, fear of missing out, ऐसे लोग भी हैं, बताने के बाद भी नहीं कर पाते। तो इसीलिए तो मैंने TELEGRAM का लिंक दे रखा है, वहां पे ज्वाइन करो, मैं जो बताता हूं उसको देखो, उसको ऑब्जर्व करो, वहां से सीखो, वहां से सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी, तो इसको मिस मत करो। लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये सब सारे अपडेट आपको कल TELEGRAM पे live मिलेगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ये nifty का चार्ट आप लोग को दिख रहा होगा। nifty क्या किया था प्रीवियस डे, एक दिन पहले, मतलब प्रीवियस डे के एक दिन पहले यहाँ पे वन वे मोमेंटम दिया था डाउन साइड का। इससे एक पता चलता है कि मार्केट का ट्रेंड जो है डाउन साइड में है। कल देखिए मार्केट क्या हुआ, यहाँ पे ओपन हुआ, इसके बावजूद मार्केट डाउन साइड में जाना चाहा, लेकिन मार्केट कंसोलिडेट करता हुआ रह गया एक रेंज में। मतलब यहाँ पे एक बड़ा मोमेंटम कहीं भी अपसाइड या डाउन साइड को देखने को नहीं मिला, क्योंकि रेंज ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हुआ ही नहीं। आज देखिए कितना खूबसूरती के साथ मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, पहला कैंडल यहाँ पे देखिए डोजी बनाया है, ठीक है, रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, दूसरा कैंडल में भी रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर इसको ब्रेकआउट करता तो बहुत रिस्की trader यहाँ पे बाय कर लेता, या फिर सेफ trader इस रेजिस्टेंस के ऊपर बाय कर लेता, लेकिन मार्केट गया ही नहीं। पोटेंशियल इतना ज्यादा था, सेलिंग प्रेशर इतना ज्यादा था कि मार्केट को यहां से लेके नीचे साइड में जाना ही पड़ गया। और मार्केट जैसे प्रीवियस डे का ऑलमोस्ट लो, मैंने आप लोग को बताया है एक simple support and resistance draw करने के लिए, प्रीवियस डे का लो जैसे यहाँ पे ब्रेकडाउन किया, देखिए मेजर सपोर्ट एक तरह से बोलेंगे ड्रॉन, डाउन, यहाँ पे क्रॉस डाउन हो गया। तो यहाँ पे क्वांटिटी ज्यादा नहीं करेंगे क्योंकि हमारा लेवल ऑलमोस्ट नियर इस सपोर्ट के लेवल एक मेजर सपोर्ट है, तो जब तक इसको ब्रेकडाउन नहीं करेगा हमारा यहाँ पे बड़ा क्वांटिटी कभी आएगा ही नहीं, क्योंकि ये एक रेंज है। यहाँ पे मार्केट हो सकता है ब्रेकडाउन करे और ट्रैप भी कर दे, तो ऐसे भी कर सकता है। तो इसीलिए इस लेवल के पास हमारा क्वांटिटी कम रहेगी, लेकिन अगर ये मेजर सपोर्ट ब्रेकडाउन कर देता है तो क्वांटिटी एडअप भी कर सकते हैं, एज ए सेफ trader यहाँ पे एंट्री भी बना सकते हैं, लेकिन रिस्की trader यहाँ पे इंटर कर सकते हैं, ठीक है।
अब बात रही कि देखिए यहाँ पे मार्केट आपको टारगेट दिया है, यहाँ पर एक बार आया, आपने यहाँ पे वेट किया, वेट किया और मार्केट सेकेंड टाइम ब्रेकडाउन अगर कर देता है इस तरीका से तो आपको पता चलता है कि मार्केट का रैली अभी कंटिन्यू रहेगा। लेकिन मार्केट यहाँ पे आके स्टे करने लगा, मतलब ये जो सपोर्ट है 230 यहाँ पे आके स्टे करने लगा और रिजेक्शन देने लगा। तो इसका मतलब होता है कि जो सेल हमने यहाँ पे किया था वो यहाँ पे सेल ऑफ हो गया, मतलब ऑर्डर ब्लॉक हो गया। जो ऑर्डर ब्लॉक का किस्सा मैं ऑलरेडी आप लोग को video बना के समझा चुका हूं, बहुत लोग इतनी इसके बावजूद भी नहीं देख, video देखते ही नहीं, मतलब मेरा काम है बना देना, मैं सारी चीजें कर देता हूं, video देखते ही नहीं। बाद में मुझे TELEGRAM पे मैसेज करते हैं कि ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है सर। अरे भाई video देखा तो करो सारी चीजें, जिस दिन मैं जो video डालता हूं क्या टॉपिक से रिलेटेड है, क्या चीजें बताता हूं, वो चीजें समझा करो। एक बार मार्केट यहाँ पे आया, रिजेक्ट किया, मतलब यहाँ पे ऑलमोस्ट सेलर्स को ऑफ कर दिया, यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट होना चाहा, second time again seller market को पुश किया, लेकिन यहाँ पे जो सेलर, जो, जो बायर्स यहाँ पे आया था इससे मल्टीपल कंफर्मेशन बायर्स यहाँ पे आया और बायर्स का जब भी यहाँ पे नंबर्स ऑफ बायर्स इंक्रीज किया, ये सेलिंग पूरी तरीका से ऑफ हो गया, मतलब सेल ऑफ हो गया, ऑर्डर ब्लॉक हो गया सेलर का। अब मार्केट यहाँ से अपसाइड में जाने लगा। अब सवाल आता है कि जो यहाँ पे रेंज बनाया, ऐसे तो बोल सकते हैं कि डबल बॉटम यहाँ पे लगाया, ऑलरेडी रिजेक्शन देखने को मिला है, लेकिन डबल बॉटम लगाने का मतलब ये नहीं होता कि डायरेक्ट मार्केट ऊपर साइड में चला जाएगा। अब यहाँ पे सवाल आता है कि जो रेंज में मार्केट क्लोज किया है, कल अगर नॉर्मल यहाँ पे ओपन होता है, गैप अप या गैप डाउन नहीं होता है, उस कंडीशन में 330 को ऊपर ब्रेकआउट करता है, बस ब्रेकआउट करने के बाद क्लोजिंग हमारा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमको देखना है banknifty को, क्या वो भी रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट करता है, 700 जो लेवल बताया था। अगर दोनों इस टाइप का केस कर रहा है तब गाइस यहाँ पे एक स्मॉल क्वांटिटी से आप लोग बाय के लिए जा सकते हैं, टारगेट आपको ये दोनों देखने को मिल जाएगा, ठीक है। देखिए यहां से मैं बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं, जब तक कि ये स्विंग हाई ब्रेकआउट नहीं कर दे 580, यहां पर थोड़ा थोड़ा मोमेंटम आएगा क्योंकि स्विंग हाई ब्रेकआउट नहीं हुआ है। लेकिन यहीं पे 230 जो डाउन साइड का मोमेंटम यहां पे कंटिन्यू अगर मार्केट कर देता है, जो सपोर्ट है इसको ब्रेकडाउन कर देता है, तो भाई यहां से एक रैली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं डाउन साइड में। और यहां से मार्केट लगभग 150 और यहां पे 22,000, ये दोनों टारगेट आपको इजीली देखने को मिल जाएगा डाउन साइड में। लेकिन मुझे लगता है कि अगर मार्केट डबल बॉटम लगा के यहां से रिवर्स कर चुका है तो कहीं ना कहीं ये बायर्स यहां पे स्ट्रांग हो रहा है और ये बायर्स मार्केट को इतना आसानी से जाने नहीं देगा। हो सकता है मार्केट नीचे आए, यहां पे ट्रैप करे सेलर्स को, अगेन अपसाइड में चला जाए। तो ये चीजें यहां पे देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि बायर्स ऑलरेडी मार्केट को ऊपर के डायरेक्शन में पुश कर चुका है, ये बायर्स इतना आसानी से डाउन साइड में जाने नहीं देगा। तो हम लोग को थोड़ा सा यहां पे फोकस करना है, ठीक है। यहां पे ट्रैप करने की संभावना काफी ज्यादा हो सकता है, तो इस चीज को हम लोग को माइंड में रखना है। तो गाइस आज के video से अगर आपने आज के व्यू से, मेरे TELEGRAM व्यू से अगर आपने प्रॉफिट बनाया या फिर कोई गलतियां किया है, मिस्टेक किया है, लॉसेस किया है, तो गाइज कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताना कि आपने क्या सही किया है, क्या गलत किया है, कितना प्रॉफिट बनाया है। video पसंद है तो video को लाइक, शेयर और चैनल में न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं इसी टाइप की बहुत सारे इंफॉर्मेटिव video आप लोग के लिए डेली बेसिस पे लाते रहता हूं। मिलते हैं इसी तरीका से एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.